देखिए डियर स्टूडेंट्स, एक्सरसाइज 5.4 का क्वेश्चन नंबर 3, ठीक है, उसका सॉल्यूशन कराया जाएगा। एक लैडर है जिसका जो, जिसके रंग्स जो हैं 25 सेंटीमीटर अपार्ट है, मतलब एक लैडर मतलब एक बांस की सीढ़ी है, ठीक है, एक लकड़ी का कह सकते हैं, जिसके डंडियाँ जो हैं वो 25 सेंटीमीटर की दूरी पर हैं। जैसे इस डंडी से ये डंडी 25 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर है, ठीक है। कोई भी दो डंडी ले लीजिए, उनके बीच का डिस्टेंस 25 सेंटीमीटर, यहाँ पर ये मेंशन किया गया 25 सेंटीमीटर। फिर करा है कि the rungs, the rungs decrease uniformly in length from 45 centimetre at the bottom. जो रंग्स हैं आपके, जो रंग्स है, ठीक है, जो रंग्स हैं आपके, उसका 45 सेंटीमीटर बॉटम का जो रंग्स का लेंथ है 45 सेंटीमीटर है और जो टॉप का है वो 25 सेंटीमीटर है। If the top and bottom rungs are two wholesome one by two metre, मतलब 2.5 मीटर अपार्ट है। यदि इसके बॉटम और टॉप वाला जो रंग्स है, मतलब जो डंडी है लकड़ी की, उनके बीच का डिस्टेंस 2.5 मीटर है, 2.5 metre. What is the length of the wood required for the rungs. अब देखिए ये, ये डंडी, ये डंडी, जितनी भी ये रंग्स बनाए गए हैं, इन सब रंग्स को बनाने में कितना सेंटीमीटर, आ, वो मतलब कितना लेंथ का वो क्या लगेगा, लकड़ी लगेगा, वही हमको बताना है। तो सबसे पहले हम नंबर ऑफ रंग्स पता करते हैं। देखिए यहाँ से यहाँ तक जो रंग्स हैं, कितने रंग्स लगे हैं वो हमको फाइंड करना होगा। तो इनके बीच का डिस्टेंस है 2.5 मीटर और किन्हीं कोई भी दो रंग्स के बीच का जो डिस्टेंस है 25 सेंटीमीटर है। तो अब मैं क्या करूं, इस पूरे टोटल वाले डिस्टेंस में से टू ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर अगर डिवाइड कर दूं तो हमें पता चल जाएगा कि कितने रंग्स हैं, ठीक है, इस ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव मीटर में कितने रंग्स हैं, ठीक है, ये हमको पता चल जाएगा। पहले हम, अ, निकालेंगे number of rungs, number of, number of rungs equal कितना होगा, टोटल डिस्टेंस, इधर मैं लिख देता हूँ total distance between bottom, total distance, uh, between bottom and top rungs upon distance between two consecutive rungs, ठीक है। तो टोटल डिस्टेंस कितना है, two wholesome one by two metre upon twenty five centimetre. उसको चेंज करेंगे तो कितना हो जाएगा, two fifty centimetre upon twenty five centimetre. Cancel करेंगे तो आ जाएगा टेन। तो नंबर ऑफ रंग्स कितने हुए हमारे पास, दस हो गए। कितने नंबर ऑफ रंग्स में, दस, ठीक है। तो अब देखिए जो है इसको मैं इरेज कर देता हूँ। अब हमारे पास नंबर ऑफ रंग्स हमको पता चल गया, तो यहाँ मैं लिख सकता हूँ clearly the length, the length of rungs from bottom to top form an AP. ये एक एपी बनाता है। देखिए, आ, ला, जो बॉटम वाला जो रंग्स है, बॉटम वाला जो रंग है वो 45 सेंटीमीटर है। अब बीच का डिस्टेंस 25 है तो कितना हो जाएगा, ये 45 सेंटीमीटर है। तो अब ये वाला जो होगा इसमें जो डिफरेंस होगा, यहाँ पर दिया हुआ है आपका, यहाँ पर क्या दिया हुआ है देखिए, यहाँ पर दिया गया है कि यूनिफॉर्मली इन लेंथ, जो उसका लेंथ है वो यूनिफॉर्मली क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। क्या हो रहा है, यूनिफॉर्मली डिक्रीज हो रहा है। इसका मतलब इसमें से अगर 5 माइनस हुआ तो ये यहाँ 40 हो जाएगा, इसमें से 5 माइनस हुआ 35, 5 5 यूनिफॉर्मली क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। तो यूनिफॉर्मली डिक्रीज हो रहा है तो इसलिए क्या बनाएंगे, ये जो लेंथ है एक एपी बनाएंगे, ठीक है। तो अब देखिए हियर मैं लिख देता हूँ, here first term आपका क्या हो जाएगा, A one equal A equal forty five centimetre, ठीक है। या मैं यूनिट हटा देता हूँ, खाली 45 लिखता हूँ, लास्ट में उसको लिख दूंगा। फिर उसके बाद आपका हो जाएगा ए वन हो गया। फिर आ, ये लास्ट टर्म कितना है, ए एन मान लेते हैं ना, ए एन हमारे पास एन कितना है, पहले एन लिख दीजिए, एन इक्वल टू टेन है, ठीक है, नंबर ऑफ टर्म्स क्योंकि टेन यहाँ पर रंग्स है, तो ए टेन इक्वल टू कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ठीक, लास्ट वाला ए टेन आपका ट्वेंटी फाइव हो गया। तो अब हमको क्या निकालना है, कितने वुड लगे हैं इन रंग्स को बनाने में। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ so S ten equal number of rungs कितने हैं आपके, टेन बाई टू हो गया, और अंदर हो गया first term forty five, last term कितना है आपका ट्वेंटी फाइव। सॉल्व करिए, बाहर फाइव हो जाएगा, फाइव टाइम, अंदर आ जाएगा आपका फोर्टी टू सिक्सटी, सेवेंटी हो गया, सेवेंटी फाइव जा कितना हो जाए, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, थ्री हंड्रेड फिफ्टी हो गया। ठीक है, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ therefore total, total length of wood required for making rungs is 350 centimetre. तो ये आपका आंसर हो गया, नोट कर लीजिए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था।